पिकनिक मनाने आया था परिवार के साथ भागी माहीरी तालाब पर। स्वप्निल सुनील पाटिल अपने परिवार के साथ भागी माहीरी तालाब पर बुधवार को सुबह पिकनिक मनाने आए थे। परिवार के सभी सदस्य यहाँ पर पिकनिक मनाने के लिए आए थे। वहाँ पर सभी युवक तालाब के किनारे पानी में नहा रहे थे। तभी स्वप्निल सुनील पाटिल उम्र तेईस, लश्करी बाग निवासी nagpur का रहने वाला युवक अचानक पानी की गहराई में जाने से उसके तालाब में बुधवार की दोपहर नहाते वक्त तालाब में मौत हो गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार स्वप्निल सुनील पाटिल उसका परिवार सभी भागे माहेरी गांव में तालाब के किनारे पिकनिक मनाने के लिए बुधवार को सुबह आए थे, जहां उन्होंने खाना बनाने का साहित्य उतारा तथा बहन का जन्मदिन मनाने के लिए यहां आए थे। जैसे ही भागे माहेरी तालाब के पास पहुंचने पर सभी पुरुष वर्ग ने इस पानी में नहाने के लिए कहे, जहां स्वप्निल तालाब के किनारे नहाने की कोशिश में उसका पांव तालाब की पानी की गहराई में जाने से वहां डूबता जा रहा था, जिससे उसके परिवार वालों को स्वप्निल पानी में डूबते दिखते ही वहां मौजूद परिवार वाले बचाव के लिए दौड़े। स्वप्निल को बचाने की भरपूर कोशिश की गई, पर जैसे ही स्वप्निल पानी में और गहराई में जा रहा था तभी बचाव में आए युवक का हाथ छूटा। उसी दौरान स्वप्निल पानी की गहराई में जाने से वह दिखाई नहीं दिया और उसकी दर्दनाक मौत हो गई। पारशिवनी पुलिस को इस घटना की जान संबंधितों ने तत्काल पारशिवनी पुलिस निरीक्षक राहुल, राहुल सोनोने ने अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। साथ ही पारशिवनी तहसीलदार प्रशांत बागड़े भी घटनास्थल पर मौजूद थे। स्थानिक मछुआरों की मदद से स्वप्निल का शव तालाब की गहराई में तलाशा गया, जहां कोशिश करने पर मछुआरों ने स्वप्निल का शव मृत अवस्था में पानी से बाहर निकाला। पारशिवनी पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवानी, तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, पुलिस हवलदार Roshan Kale, police head constable Sandeep Kadu, police हवलदार अमित यादव घटनास्थल पर मौजूद थे। घटना की आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है।